हेलो एवरीवन, आप सभी का इस वीडियो पर स्वागत है। तो आज हम बीएससी फर्स्ट ईयर जो जूलॉजी पेपर फर्स्ट है, जिसमें लोअर नॉन कॉर्डेट्स इनवर्टिब्रेट्स आते हैं, तो उनमें एक फाइलम है porifera, संघ porifera. इसका क्लासिफिकेशन देखने जा रहे हैं और इसके प्रॉपर्टीज़ के बारे में इसके प्रमुख लक्षण देखेंगे। तो porifera का अर्थ है कि ऐसे जो ऑर्गेनिज्म हैं, ऐसे फाइलम के सदस्य जिनके ऊपर पोर्स, porifera से यानी कि जिनके ऊपर पोर्स पाए जाते हैं, छिद्र युक्त प्राणी porifera के अंतर्गत आते हैं। अब संघ porifera के प्रमुख लक्षण क्या-क्या हैं? तो संघ porifera के जो मेंबर हैं वो सरलतम बहुकोशिकीय जीव हैं। यानी कि सरलतम बहुकोशिकीय से मतलब है कि इनमें अंग तंत्र वगैरह ये सिस्टम तो नहीं पाए जा रहे, लेकिन ये बहुकोशिकीय है, मल्टी सेलुलर हैं। और स्पंजों के सदस्य, इसके अंतर्गत ज़्यादातर स्पंज आती हैं, तो स्पंजें जो हैं porifera के अंतर्गत आती हैं। तो स्पंजों के सदस्य असममित, एसिमेट्रिकल, और जो पुराने सदस्य हैं यानी कि पुरातन वो हैं, वो अरीय सममिति दर्शाते हैं। तो एसिमेट्रिकल का अर्थ ये है कि हाँ, तो एसिमेट्रिकल का अर्थ है कि जैसे अमीबा होता है, ये भी एसिमेट्री पाई जाती है इसमें, यानी कि अगर इसको किसी भी हिस्से से काट लो तो एक निश्चित सममिति नहीं मिल पाएगी हमको, यानी कि दायां बायां भाग इस तरह से कोई सिमेट्री नहीं मिल पाएगी, पूरे भाग हैं जो बराबर नहीं बढ़ पाएंगे, तो ये असममित होता है। और इसके जो पुराने सदस्य हैं वो रेडियल सिमेट्री दर्शाते हैं। हम्म, तो ये इन, इसके बारे में हो गया। तो सेकंड है कि, कि शरीर पर अनेक छिद्र पाए जाते हैं जिन्हें ओस्टिया कहते हैं। इन ओस्टिया से जल जो है शरीर में प्रवेश करेगा और एक अन्य छिद्र ओस्कुलम के थ्रू बाहर निकलता है। ये मैंने आपको कैनाल सिस्टम जो प्रीवियस वीडियो है उसको आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिया जाएगा, स्पंजों में जो कैनाल सिस्टम है उसके बारे में। तो कैनाल सिस्टम एक तरह का ये कैनाल सिस्टम के बारे में बता रहा है कि इस पर अनेक छिद्र पाए जाएंगे जिनको ओस्टिया बोलते हैं। तो क्या होता है कि ओस्टिया के थ्रू जल शरीर में प्रवेश करेगा और विभिन्न क्रियाएं होते हुए, उत्सर्जन की हो गई, जैसे श्वसन की हो गई, क्रियाएं होते हुए जो जल है वो वापस से बाहर निकल जाएगा ओस्कुलम के थ्रू। तो क्या होगा कि इनके शरीर पर छिद्र पाए जाते हैं और ओस्कुलम पाया जाता है जिसके थ्रू जल बाहर निकलता है। और फिर थर्ड है कि पोराफेरा, porifera जो है उसमें कोशिकीय कोटि का संगठन पाया जाता है। कोशिकीय कोटि का अर्थ है कि संगठन इस तरह होते हैं शरीर के, अंग तंत्र, शरीर कोटि का और कोशिकीय कोटि का, ऊतकीय का, अंग तंत्र का, जो अपन है अपन में पाया जा रहा है अंग तंत्र कोटि का। और ये जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म ये जो है porifera के, इनमें कोशिकीय कोटि का पाया जा रहा है, यानी कि इसमें जो है कोशिकीय कोशिकाएं पाई जाती हैं, यानी कि इसमें जो विभिन्न क्रियाएं हैं वो कोशिकाओं के द्वारा संपन्न होती हैं, यानी कि जो कोशिकाएं हैं इसमें कोशिकाओं के द्वारा संपन्न होती है, इसमें कोई ऊतक अंग वगैरह नहीं पाए जाते विशेष प्रकार के, जैसे हमें पाए जा रहे हैं। तो कोशिकीय कोटि का संगठन पाया जाता है। और फोर्थ है कि स्पंजों में संवेदी अंग और तंत्रिका तंत्र का क्या पाया जाता है, अभाव पाया जाता है।
और क्योंकि ये ज़्यादा वेल डेवलप नहीं है, इसलिए इनमें संवेदी अंग और तंत्रिका तंत्र का अभाव होता है। और फिफ्थ है, इस संघ के सदस्य गतिहीन व स्थानबद्ध होंगे, सेसाइल टाइप के होंगे, यानी कि ये फ्रीली मूवमेंट नहीं कर पाते, इनमें गमन नहीं होता, गतिहीन और स्थानबद्ध होंगे। इनमें रीजनरेशन की क्षमता पाई जाती है, पुनरुद्भवन की, यानी कि यानी कि और फिर सेवन्थ है कि porifera के मेंबर्स में एंडोस्केलेटन यानी कि अंत्य कंकाल पाया जाता है, जो कि स्प्यूक्यूल्स यानी कि कंटिकाओं का और कार्बनिक तंतुओं का बना हुआ होता है। इसके अधिकांश सदस्य क्या होंगे, समुद्री जल में पाए जाएँगे, समुद्र में पाई जाती है ज़्यादातर स्पंज वगैरह। तो और नाइन्थ है कि इनमें एसेक्सुअल एंड सेक्सुअल रिप्रोडक्शन पाया जाता है। तो अपन ने ये संघ porifera के जो ये हैं लक्षण है उनको डिस्कस कर लिया है। अब आता है जो porifera का वर्गीकरण। हमने ये देख लिया है कि प्रमुख लक्षण तो देख लिए हैं, अब वर्गीकरण अपन देखने जा रहे हैं। तो फाइलम जो porifera है उसको तीन वर्गों में डिवाइड किया गया है। पहला इसके वर्गीकरण, अब कई बार ये पूछ लिया जाता है एक नंबर में बीएससी के एग्जाम में कि इसके वर्गीकरण का आधार क्या है। जैसे अमीबा, ये जो प्रोटोजोआ आते हैं, इनके वर्गीकरण का आधार क्या है, गमन है, जैसे गमन के आधार पर बांटा गया था जंतुओं को। और ऐसे ही इसमें अंत्य कंकाल के आधार पर बांटा गया कि कौन कौन से जो वर्ग हैं, कौन कौन से में कौन सा अंत्य कंकाल पाया जा रहा है इसके बेस पर। तो इसके वर्गीकरण का आधार क्या है कि अंत्य कंकाल का प्रकार है। तो फर्स्ट क्लास आती है कैलकेरिया। इस वर्ग के सदस्यों में क्या होता है कि कैल्शियम का बना हुआ अंत्य कंकाल एंडोस्केलेटन पाया जाता है, जो कि स्प्यूक्यूल्स का बनाता है, बना होता है, यानी कि कंटिकाओं का बना होता है। इनके स्प्यूक्यूल्स शरीर से बाहर निकले रहने की वजह से ऐसी स्पंज कांटेदार दिखाई देती हैं। इनकी जो कंटिकाएं होती हैं वो शरीर से बाहर निकली हुई होती हैं, कैल्शियम की बनी हुई होती हैं, कैल्शियम का अंत्य कंकाल बना होता है, ये शरीर से बाहर निकल रही होती हैं स्प्यूक्यूल्स, इसलिए स्पंज कैसी होती है, कांटेदार। और फिर अगला इसका कैरेक्टर है अंत्य कंकाल में कैल्शियम कार्बोनेट के उपयोग के कारण इनको क्या कहते हैं, कैलकेरियाई। कैल्शियम कार्बोनेट के उपयोग की वजह से इन्हें कैलकेरियाई या फिर चौक स्पंज बोलते हैं, क्योंकि कैल्शियम कार्बोनेट का ही घटक ही है एक चौक चौक, तो इसलिए इसको बोलते हैं कैलकेरियाई, नाम के अकॉर्डिंग कैलकेरियाई और चौक स्पंज। और इस वर्ग के सदस्यों में नाल तंत्र कैनाल सिस्टम तीनों टाइप का, यानी कि एस्कोन, साइकोन और ल्यूकोन, यानी कि इनका शरीर एस्कनाव, ल्यूकोन और ल्यूकनाव और साइकनाव टाइप का पाया जाता है। और इसका एग्जाम्पल कौन कौन से हैं ऑर्गेनिज्म, स्काइफा और ल्यूकोसोनेलिया। एंड सेकंड क्लास इसको जो डिवाइड किया गया वो है हेक्सेक्टिनेलिडा। इस वर्ग के सदस्य क्या कहलाएँगे, ग्लास स्पंज। इस क्लास के सदस्यों का अंत्य कंकाल बनाने वाली पारदर्शक कंटिकाएं किसकी बनी हुई होती हैं, सिलिका की। और सिलिका की बनी होने की वजह से इनको क्या बोलते हैं, ग्लास स्पंज। इनमें कैनाल सिस्टम किस टाइप का पाया जाएगा, ओनली ल्यूकोन टाइप का। और एग्जाम्पल है इसका यूप्लेक्टेला, जिसको बोलते हैं वीनस फ्लावर बॉस्केट। और थर्ड जो है क्लास उसको बोलते हैं डेमोस्पोंजियाई। ये मोस्ट है क्योंकि इस वर्ग के सदस्यों का अंत्य कंकाल किसका बना होता है? स्पोंजिन तंतुओं का। ये कठोर नहीं होंगे स्पोंजिन तंतुओं का बने होने की वजह से। कठोर नहीं होती है ऐसी स्पंज, इसलिए इस स्पंजों का यूज़ क्या किया जाता है? नहाने धोने आदि कार्यों के लिए किया जाता है। इसी वजह से इनको क्या कहते हैं? बाथ स्पंज या जन सामान्य की स्पंज, यानी कि स्नान स्पंज या फिर जन सामान्य की स्पंज बोला जाता है। एग्जाम्पल है इसका यू स्पॉन्जिया, जो कि बाथ स्पंज है, और स्पंजिला। तो कुछ साइंटिस्ट हैं जो इसको तीन क्लास के अंदर डिवाइड करते हैं इस संघ को, लेकिन कुछ किताबों के अंदर या फिर कुछ साइंटिस्ट हैं जो उसने चौथा वर्ग एक और बनाया है, और चौथे वर्ग का नाम है क्लास स्क्लेरोस्पोंजियाई। यह जो चौथा वर्ग है सन 1970 में किसने दिया था? हार्टमैन और गोरो नामक साइंटिस्ट ने बनाया था ये वाला क्लास स्क्लेरोस्पोंजी। ये अलग क्यों है तीनों से? वो जो अपन ने तीनों पढ़े हैं प्रीवियस, ये अन्य तीनों वर्गों से इसलिए भिन्न होता है क्योंकि इनमें जो आंतरिक कंकाल है किसका बना होता है? सिलिकीय कंटिकाओं का और स्पोंजिन तंतुओं का, दोनों का बना हुआ होता है इसलिए। और एक भारी कवच, ये तो अंत्य कंकाल हो गया, और इसके ऊपर भारी कवच भी पाया जाता है, किसका बना हुआ था? कैल्शियम कार्बोनेट का। एग्जाम्पल है इसका गोरुएला। तो अपन ने मेनली ये डिस्कस किया है कि जो संघ porifera है इसको तीन क्लास में डिवाइड किया गया है मेनली, लेकिन कुछ साइंटिस्ट इसको चार में डिवाइड करते हैं, इसलिए मैंने आपको चौथा ही बता दिया है। तो पहला अपन ने पढ़ा क्लास कैलकेरिया वर्ग और क्लास हेक्सेक्टिनिडा, एंड थर्ड पढ़ा अपन ने डेमो स्पॉन्जिया, जिसको बाथ स्पंज या स्नान स्पंज भी बोलते हैं, और फोर्थ अपन ने स्क्लेरो स्पॉन्जिया ही पढ़ा है, जो कि एक अलग से वर्ग बनाया गया चौथा हार्टमैन और गोरो के द्वारा। तो अपन ने इस तरह से संघ porifera का क्लासिफिकेशन यानी कि इसका वर्गीकरण और इसके सामान्य लक्षण ये देख लिए हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Okay, thank you.